टीम इंडिया के बाएं हाथ के बल्लेबाज सुरेश रैना के साथ बड़ी दुर्घटना का शिकार होने से बाल-बाल बच गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उत्तर प्रदेश में इटावा की फ्रेंड्स कॉलोनी के पास उनकी कार का टायर अचानक फट गया। इस हादसे के बाद उन्होंने पुलिस से मदद मांगी और पुलिस ने दूसरी कार से उन्हें कानपुर पहुंचाया। सुरेश रैना अपनी कार से दिल्ली से कानपुर के ग्रीन पार्क में 13 सितंबर को होने वाले क्रिकेट मैच में हिस्सा लेने के लिए जा रहे थे।